हे गाइस, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं dangerous dog breed dogo argentino के बारे में। इनका प्राइस क्या होने वाला है, इनकी मंथली कॉस्ट आपको क्या आएगी और क्या क्या इनके एक्सपेंसेस होने वाले हैं, तो वो सब कुछ इस video में बताने वाला हूँ। तो आप अगर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना, क्योंकि मैं ऐसी इंटरेस्टिंग video आपके लिए लाता रहता हूँ। गाइस, इनके बारे में आपको कुछ बेसिक आपको नॉलेज बता देता हूँ, जिसके कारण आपको और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिले। dogo argentino का जो ओरिजिन की बात करें तो इनका ओरिजिन अर्जेंटीना से है और ये काफ़ी मस्कुलर और हाइट के टाइप के डॉग ब्रीड होते हैं। इनके जो ये लार्ज साइज़ में आपको देखने को मिलेंगे और दिखने में भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत डॉग ब्रीड होते हैं। काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इनके जबड़े, इनके जो पंजे होते हैं काफ़ी मजबूत और मस्कुलर होते हैं। इन डॉग ब्रीड की एवरेज हाइट की बात करें तो मेल में होता है 60 से लेकर 68 सेंटीमीटर और जो फीमेल में होता है वो 60 से लेकर 65 सेंटीमीटर तक होता है। इन डॉग ब्रीड का खाना होता है वो भी काफ़ी अच्छा होता है, अच्छा डाइट भी होता है, इसलिए इनका वेट की बात करें तो 40 से लेकर 45 केजी तक भी इनका वेट हो सकता है या फिर इससे 1-2 किलो आगे पीछे भी हो सकता है। इन डॉग ब्रीड के जो नेचर की बात करें तो काफ़ी लविंग नेचर के होते हैं, काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्टिव डॉग ब्रीड होते हैं। अपने फैमिली के लिए अपने जो ऑनर होते हैं उनके प्रति इनको काफ़ी ज़्यादा वफादार माना जाता है। बहुत सारे लोग इन्हें एज अ गार्ड डॉग की तरह एज अ प्रोटेक्शन के लिए भी यूज़ करते हैं। फार्म हाउस पे, चाहे घर हो या फिर आपका कोई सिटी या फिर विलेज हो, उस साइड का ही फार्म हाउस है तो वहाँ पे भी इन डॉग ब्रीड का काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है। विलेज में, पंजाब में आपको बहुत सारे डॉग ब्रीड ये देखने को मिलेंगे। तो गाइस, अब बात करते हैं इनकी प्राइस के बारे में। तो प्राइस से पहले मैं आपको बता दूं प्योरिटी चेक करने का, क्योंकि बहुत सारे लोग काफ़ी ज़्यादा फ्रॉड में आ जाते हैं। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ये dogo argentino है और उसकी जगह पे Mix puppy सामने वाले को दे देते हैं। तो इनका जो कलर होता है वो आपको वाइट कलर देखने को मिलेगा और उसके ऊपर कभी कभार ब्लैक ऐसे सर्कल या ब्लैक धब्बे आपको बॉडी पे देखने को मिलेंगे, वो भी ओरिजिनल ब्रीड होता है। बट कई कई जगह पे आपको बहुत सारे कुछ अलग अलग कलर देखने को मिलेंगे तो वो dogo argentino नहीं हो सकता। मोस्ट ऑफली वाइट और ब्लैक उसमें धब्बे हो तो वो ओरिजिनल माना जाता है। उसके अलावा उसके मदर फादर को ज़रूर से चेक कीजिएगा, उनकी हाइट बॉडी कैसी है, इसकी हाइट बॉडी कैसी है। इनकी हाइट बॉडी काफ़ी तगड़ी और स्ट्रांग होती है, उससे भी आप जज कर सकते हो। तो इनकी प्राइस की बात करें तो इंडिया में इनके डिमांड के ऊपर जैसे प्राइस होती है, अभी जैसे कि नॉर्मली जो प्राइस होती है मेल की वो पच्चीस हज़ार से लेकर पैंतीस हज़ार तक भी चली जा सकती है और जो फीमेल की होती है वो बीस हज़ार से लेकर तीस हज़ार के बीच में जा सकती है। अगर आपको एक चैम्पियन लाइन का चाहिए तो उसका प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा अलग आपको देखने को मिलेगा, जैसे अट्ठाईस से पैंतीस हज़ार या चैम्पियन, उसका डिपेंड करता है क्वालिटी पे और पेपर वर्क पे। तो अगर आप एक ओरिजिनल ले रहे हो तो आपको थोड़ा बहुत कॉस्टली हो सकता है। बात करें फर्स्ट टाइम के लिए कैसा है, तो फर्स्ट टाइम के लिए आपको इनको काफ़ी ज़्यादा सोशलाइज करना पड़ेगा, ट्रेनिंग देनी पड़ेगी। अगर आप सेकंड टाइम हो तो ज़्यादा बेटर रहेगा क्योंकि आपको काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है। अगर आप फर्स्ट टाइम हो और आपको किसी और डॉग का एक्सपीरियंस है तो भी आप इन डॉग के साथ जा सकते हो। बच्चों के साथ अगर सोशलाइज करने के सोच रहे हो तो उनको वहाँ पर कोई बड़ा होना ज़रूरी है और बचपन से बच्चों के साथ, अपनी फैमिली के साथ इनको सोशलाइज कीजिएगा, फ्रेंड बाकी अदर डॉग के साथ, ताकि ये काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव ना हो और आपके साथ काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली रहे।
गाइस अब बात करते हैं हम लोग इनका जो मेन खर्चा होता है वो है खाने और पीने के ऊपर कितना खर्चा आ सकता है। तो देखो जो डॉग का खर्चा होता है, जो खाने के ऊपर डॉग फूड आप लाते हो, ओनली फॉर डॉग फूड देते हो, घर का कुछ नहीं देते, तो उसमें चार से पाँच हज़ार रुपये भी खर्चा हो सकता है। बट अगर आप घर का खाना अच्छे से देते हो उसको, रोटी जैसे कि छाछ, दही, कभी कभार उसके अंदर डॉग फूड ला के, कभी कभार नॉन वेज, तो ऐसा नॉर्मली खर्चा आपको पच्चीस सौ लेके तीस तीन हज़ार तक भी आराम से हो सकता है। अगर आप घर का ही देते हो, नॉर्मल डॉग फूड देते हो, तो आप पच्चीस सौ के आसपास भी खर्चा कर सकते हो। बट इनकी हाइट, बॉडी लार्ज साइज़ के होते हैं, इसलिए इनको खाना काफ़ी ज़्यादा चाहिए, तो थोड़ा बहुत खाने के ऊपर आपको खर्चा आ सकता है। बट आप घर का खाना उसमें ऐड करोगे तो आपका जो एक्सपेंस है काफ़ी ज़्यादा हद तक कम हो जाएगा। जो एक्स्ट्रा खर्चा आ सकता है वो है कि आप अगर मल्टीविटामिन विटामिन टैबलेट देते तो उसका चार सौ पाँच सौ रुपये आ सकता है छः सात महीने का एक बार। और जो डिवॉर्मिंग होती है वो कंपलसरी करनी होती है डॉग को, तो उसका तीन सौ चार सौ रुपये आपको साल का गिन लेने का। और उसके साथ साथ जैसे वैक्सीनेशन होता है वो भी कंपलसरी होती है, तो फर्स्ट टाइम वैक्सीनेशन करते हो तो उसका तो बारह सौ तेरह सौ रुपये के आसपास होता है। फिर ईयरली यानी साल में आपको एक बार वैक्सीनेशन कराना होता है, उसका आपको चौदह सौ साढ़े चौदह सौ के आसपास होगा। डिपेंड करता है कौन सी आप कंपनी का वैक्सीनेशन यूज़ कर रहे हैं, उसके ऊपर से आपको प्राइस तय होता है। और गाइस आपके ऊपर भी डिपेंड करता है कि आप किस तरह से खर्चा कर रहे हो। अगर आप हाई क्वालिटी का डॉग फूड दे रहे हो, डॉग के ऊपर कुछ ऐसे खर्चे कर रहे हो जो नहीं करना चाहिए, तो उसके ऊपर आप खर्चा कर रहे हो तो उसका एक्स्ट्रा चार्जेस होता है। कोई कोई लोग जैसे बाहर नहलाते हैं, बाहर ले जाते हैं, कभी कभार शॉप में उसके नाखून ब्रशिंग करवाते हैं, तो उसका अलग अलग खर्चा कर होता है। वो डिपेंड करता है आप पे कि आप खर्चा करने के लिए रेडी हो या नहीं। अगर आपके पास पैसे आप खर्चा करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। बाकी नॉर्मल अगर आप मेंटेन आप घर पे भी रखते हो तो भी काफ़ी अच्छे से घर पे रह लेते हैं। तो गाइस आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी। और कोई डॉग के ऊपर आपको मंथली कॉस्ट या खर्चा जानना है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताएं, उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.